नमश्कार दोस्तों रमेडी अपडेट चैनल में आप सब का स्वागत हैं दोस्तों आज हम आपको पुताएंगे कि लेसन को तकी के निचे रखकर सोने से क्या के चमतकार हो सकते हैं आप कभी सोच भी नहीं सकते लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने रमेडी अपडेट चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि हमारी आने वाल नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और साथ में लगए बेल आइकोन का दबाना मत भूलना तो चेलिए शुरू करते हैं दोस्तों हम सभी की घरों में आमतर पर ल कुछ लोग लेसं की बनीव चटनी खाना पसंद करते हैं तो कुछ को लेसं का तरका लगए दाल या सब्सक्राइब पसंद होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि खाने के अलाव भी लेसं के कई सारे उप्योग हैं जो अगर आपको पता चल जाए तो आप उनी जिन्दगी इसके बावजूत उनकी जिन्दगी में सब कुछ ठीक नहीं है ऐसे लोगों के घर में नेग्टिव अनर्जी आ जाती है जिसकी वज़े से घर में सब काम खराब होने लगते हैं ऐसे में आप मानसिक और शारीर रूस से परशान रहने लगते हैं एक शोध में ऐसा पाया ग लें द्याद के सब्कूं होने में चीन्दगी में लोग नेंड़ना आने के दिख्कतों का समना कर रहे हैं सुवह से शाम तर्लOh al Import ऑने से परशान हुरे लोग लेसन का उप्योग कर सकते हैं बता जाता है अजिस सोने से पहले तक है कि निचे लेसन को रखकर सोय जाए तो इससे अच्छी नहीं रखती है दोस्तो जिन लोगों के दातों में एकसा दर्द रहता है उन्हें सुवई उठकर खाली पेटी लेसन की कलिका सेवन करना चाहिए ऐसा करने से दाद का दर्द कुछ ही दिर में ठीक हो जाएगा क्योंकि लेसन में दर्द दूर बगाने के और शदिया गुन पाई जाते हैं जिससे दर्द का नामों निशान मिट जाता है दोस्तों कई बर मौसम बदलने की वज़े से घर में बच्चे और बच्चोरक बिवार पड़ जाते हैं ऐसा बैक्टेरिया की वज़े से होता है बदलते मौसम में बैक्टेरिया भी अधिक मातर में पाई जाते हैं जिनकी वज़े से बच्चों में सर्दी जुकाम देहने को मिलता है। इस सर्दी जुकाम से अगर फोरण रात पाना चाहते हैं तो बच्चों के तक्ये के नीचे लैसन के एक कली रख दें। लैसन में अंटी बैक्टरियल बन होते हैं जिससे बदलते मौसम में बीमारिया नहीं होती। तो दोस्तों आप इस अनुखे तरिके से लैसन को अपयोग करें और अपनी जिन्दगी को खुशहाल बनाएं दोस्तों और स्वस्त रहें। तो कैसा लगा आपको वीडियो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल अर्मेडी अपडेर्स को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।